आज हम बनाने जा रहे हैं mawa stuffed paratha. Stuffed paratha बनाने के लिए हमने लिया है आधा कप मावा, वन थर्ड कप चीनी। मावा में हम चीनी मिला देंगे, साथ ही हम इसमें डालेंगे तीन से चार छोटी इलायची पाउडर। अब हम इससे अच्छी तरह से मिला देंगे। ये देखिए, स्टफ्ड किया गया मावा तैयार हो चुका है। अब हम एक कप गेहूं का आटा लेंगे और इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून घी। आटे और घी को अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब आवश्यकता अनुसार पानी डालकर इसे अच्छे से गूंथ लेंगे। अब हल्का सा तेल डालकर गूंथे हुए आटे को अच्छे से चिकना कर लेंगे। गैस को ऑन करते हुए हम तवा को रख देंगे और अपने हिसाब से आटे की लोई बनाएंगे और फिर उसे फैला लेंगे, जिससे स्टफ्ड किए गए मावा को उसमें भरा जा सके। अब चम्मच की सहायता से हम इसमें स्टफ्ड मावा को भरते हुए हम इसे चम्मच से दबा देंगे, जिससे ये अच्छे से फैल सके। अब हम इसे चारों तरफ से अच्छे से बंद कर देंगे और तरीके से बंद करने के बाद इसे अच्छे से दबा देंगे। अब हल्का सा सूखा आटा लगाते हुए हम इसे हल्के हाथों से बेलना चालू कर देंगे। बेलते हुए आपको ध्यान देना है कि आप इसे फटने न दें और गोल आकृति देने की कोशिश करें। अब हम इसे सेकना चालू करेंगे। पराठा सेकते समय ये याद रखें कि आप गैस को मध्यम आंच पर रखें। अब जब पराठा हल्का सा सिक जाए तो उसे पलटा दें और थोड़ा सा रिफाइंड या फिर देसी घी लेकर इसमें चारों तरफ लगा दें। इसी प्रकार आप दूसरी तरफ में भी हल्का सा घी लगा दें और पलटकर उसे भी अच्छे से पका लें। पराठा रेडी हो जाने के बाद अब हम इसको प्लेट पर रखकर सर्व करेंगे। आशा है आपको डिश पसंद आई होगी। Vidya's veg kitchen में आपको कई सारी रेसिपीज़ मिलेंगी, इसीलिए आप हमारे पुराने वीडियोज़ को ज़रूर देखें। धन्यवाद।